क्या आप जानते हैं कि Aamir Khan ने ले लिया है एक बहुत बड़ा डिसीजन और वो है एक्टिंग से ब्रेक लेने का? जी हाँ, कुछ ऐसा ही कहना है आमिर का जब रिसेंटली उन्होंने किया media interaction. Aamir said, when I am doing a film as an actor, I get so lost in that that nothing else happens in my life. Aamir ने बताया कि वो लाल सिंह चड्ढा के बाद शूटिंग करने वाले थे फॉर मूवी चैंपियंस, जिसके बारे में हमने आपको पहले भी इन्फॉर्म किया है। तो अब आमिर ने दी है इसी मूवी पर एक बिग अपडेट और वो ये है कि वो चैंपियंस में अब नहीं करेंगे स्टार। वेल यस, आमिर अब चैंपियंस को करने वाले हैं सिर्फ प्रोड्यूस। आमिर का कहना है कि that he feels that he wants a break to be with his family, with his mother and his kids. Aamir ने कहा कि वो लास्ट 35 इयर्स से इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं फुल फोकस के साथ, which is not fair to those who are close to him. So this time he wants to take some time off to be with them and experience life in a different way. Aamir concluded this saying, I'm looking forward to the next year, year and a half in which I am not working as an actor. तो बात आती है यहाँ कि अब आमिर हमें नहीं नजर आने वाले हैं कुछ टाइम के लिए थिएटर्स में, लेकिन हाँ, उन्हें जरूर देखा जाएगा next month in movie Salaam Venky, जहाँ है उनका कैमियो रोल। अब जहाँ आमिर ले रहे हैं ब्रेक, तो क्या हम अंदाजा ये भी लगा सकते हैं कि आमिर लाल सिंह चड्ढा के बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल ना होने पर हो चुके हैं अपसेट? क्या आमिर का एक्टिंग से ब्रेक लेने का मतलब ये भी हो सकता है कि आमिर अब जो भी अपना नेक्स्ट प्रोजेक्ट चूज करेंगे उसे काफी सोच समझ कर सिलेक्ट करेंगे? वैसे अगर लाल सिंह चड्ढा नहीं मचा पाई बॉक्स ऑफिस पर धमाल, तो वहीं डिजिटली तो मूवी इंडिया में रही नंबर 1 पर और ग्लोबली भी बनी number 2 non English movie. Well now let's see कि अब आमिर नजर आते हैं as main lead in which movie और वहां क्या मिलता है उन्हें response from the audience. Till then for more Bollywood news keep watching Boogle Bollywood.